आज मैं आपके साथ एक ऐसी nasta की recipe शेयर करने वाला हूँ जो कि आपने पहले कभी नहीं बनाया होगा। बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाता है और टेस्ट में इतना अच्छा है कि एक बार बनाएंगे तो बार-बार ज़रूर बनाएंगे। हाय एवरीवन, Cook with Apu में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. सबसे पहले मैंने यहाँ पर 100 ग्राम यानी आधा कप लिया है chana dal. अच्छे से इसको 2-3 बार धो लेंगे, फिर इसको 4 से 5 घंटे के लिए अच्छे से भिगो के छोड़ देंगे। जल्दी में है तो थोड़ा सा गर्म पानी डाल दें तो 2-3 घंटे में ये भीग के रेडी हो जाएगा। आप चाहे तो इसको रात भर भिगो के भी बना सकते हैं। अब हम इसके लिए एक हरी चटनी बनाएंगे जो कि बहुत ही अच्छा लगता है इसके साथ। सबसे पहले ले लेंगे 4 लहसुन की कलियां, अगर आप नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। 3 हरी मिर्च मैंने लिया है, आप थोड़ा कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। 1 बड़ी चम्मच भुना मूंगफली डालेंगे, 1 बड़ी चम्मच नींबू का रस डालेंगे, 4-5 बड़ी चम्मच डालेंगे दही, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे, आधी छोटी चम्मच डालेंगे जीरा पाउडर, साथ में डालेंगे 1 इंच अदरक और इसके साथ डाल देंगे हरा धनिया। 1 से 1.5 कप आप डाल सकते हैं जितना आपको पसंद है। और अच्छे से इसको ग्राइंड कर लेंगे, बहुत ही टेस्टी बनता है ये चटनी। ये देखिए 4 से 5 घंटे बाद chana dal अच्छे से भीग चुका है। अब हम इसको एक स्ट्रेनर के ऊपर छोड़ देंगे 5 मिनट के लिए। ज़्यादा टाइम नहीं छोड़ना है, बस इसका पानी निकल जाए इतना छोड़ना है, क्योंकि इस recipe में हमें पानी बिल्कुल भी नहीं चाहिए। फिर एक ग्राइंडिंग जार ले लेंगे और इसमें 1 छोटी चम्मच जीरा डालेंगे, 10-12 काली मिर्च डालेंगे, थोड़ा ज़्यादा या कम डाल सकते हैं आप, और 2 इंच दालचीनी का टुकड़ा डाल के इसको पीस लेंगे। ये देखिए इस तरह से दरदरा सा पाउडर बनाएंगे, फाइन पाउडर की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च, यहाँ पर मैंने 5 डाला है, आप थोड़ा कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। 5 लहसुन की कलियाँ डालेंगे, अगर नहीं खाते हैं तो स्किप कर दे। 2 इंच अदरक डालेंगे, साथ में 8 से 10 कड़ी पत्ता यानी मीठा नीम डालेंगे और इसको पीस लेंगे। कड़ी पत्ता थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं, पानी नहीं डालेंगे। इस तरह से पीस लेंगे। इस तरह से आपका टाइम और मेहनत दोनों बचेगा। आप चाहे तो चॉप करके भी डाल सकते हैं। अब हम सेम जार में डाल देंगे chana dal को। chana dal को भी पीस लेंगे, रुक रुक के ग्राइंडर को चलाना है और दरदरा करके पीसना है। फाइन पेस्ट बिल्कुल भी नहीं बनाएंगे, नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा। ये देखिए इस तरह से एक एक दाना इसमें दिख रहा है, इस तरह से होगा ना, ये बहुत ही क्रिस्पी बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। ये recipe बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाता है। बस इसमें chana dal को भिगोना जो होता है वही थोड़ा टाइम लगता है, उसमें आपको कुछ नहीं करना होता है, बस भिगो के छोड़ना होता है। अब हम dal का पेस्ट एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। फिर इसमें एक बड़ा प्याज को चॉप करके डाल देंगे, थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे, थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। नमक स्वाद अनुसार डालेंगे, नमक थोड़ा कम ही डालें हमेशा, क्योंकि चाट masala या फिर काला नमक या फिर सॉस के साथ जब हम इसको खाते हैं ना, थोड़ा ज़्यादा नमकीन लगता है, तो थोड़ा नमक कम डालेंगे तो अच्छा लगेगा। फिर इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच गरम masala पाउडर, 2 बड़ी चम्मच डालेंगे चावल का आटा। चावल का आटा डालने से इसमें जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर होगा वो सोख कर लेगा और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। अगर नहीं है तो आप इसमें बेसन भी डाल सकते हैं, कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं। बेसन डालेंगे तो 2 चुटकी आप इसमें ज़रूर डालें खाने वाला सोडा। अब हम इसमें 2 बड़ी चम्मच गरम तेल डाल देंगे, इससे ये थोड़ा सा क्रिस्पी ज़्यादा बनेगा। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। फिर हाथों में थोड़ा सा तेल लगा के इसको टिक्की का शेप दे देंगे।
ज़्यादा गीला लगे तो एक बड़ी चम्मच चावल का आटा और डाल सकते हैं आप इसमें, ज़्यादा ना डालें नहीं तो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बन जाता है। यहाँ पर मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, साथ में ऑल ऑप्शन पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अगर आपने पहले से चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। दो तरीके से आप बना सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा तेल पसंद नहीं है तो तवे पे थोड़ा सा तेल डाल के इसको उलट पुलट करके चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से सेक ले। थोड़ा सा पतला बनाए ताकि ये अच्छे से सिक जाए। अगर आपको डीप फ्राई करना है तो मीडियम गरम कर ले तेल को और मीडियम फ्लेम पर इसको तल ले। पाँच से सात मिनट लगेगा। थोड़ा मोटा बनाए अगर आपको डीप फ्राई करना है। चना दाल में बहुत सारा प्रोटीन होता है, बहुत ही हेल्दी होता है। कम तेल में बनाएंगे तो ज़्यादा हेल्दी बन जाता है। बच्चों को आप टिफ़िन में भी दे सकते हैं, एक बार ज़रूर ट्राई करें। टेस्ट में बहुत ही अच्छा होता है और बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा बनता है। चाय के साथ तो बहुत ही अच्छा लगता है। आज की रेसिपी कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। अच्छा लगे तो एक लाइक कर दे, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इसको शेयर करें। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं और एक नई रेसिपी के साथ, तब तक खुश रहिए, हेल्दी रहिए और सेफ रहिए।